दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक हेयर पैक दो मुँहे बालों के लिए, डैमेज बालों के लिए। और इस हेयर पैक से आप अपने हेयर को स्ट्रेट भी कर सकते हो घर पर, क्योंकि पार्लर तो अभी बंद है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ, एक केला ले रही हूँ। ये थोड़ा ज़्यादा पक गया था इस ये केला, तो इसे मैं छिलके के साथ ही ले रही हूँ। पहले मैंने इसे अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। दोस्तों, केला जो है ना, ये बालों को पोषण देता है, ये बालों को मजबूत बनाता है और दो मुँहे बालों की जो समस्या है ना आपको, इससे ये आपको छुटकारा दिलाता है और बालों का जो टूटना है ये काफ़ी हद तक उसे कम कर देता है। और इसके साथ मैं ऐड करूँगी दो से तीन चम्मच चावल का आटा, राइस फ्लोर में ले रही हूँ। दोस्तों, यहाँ पे मैंने चावल इसलिए लिया है क्योंकि चावल में कार्बोहाइड्रेट होता है जो हमारे रूखे, बेजान और ख़राब बालों को ये रिपेयर करता है और ये बालों के साथ साथ स्किन के लिए, चेहरे के लिए भी बहुत अच्छा है। और चावल का पानी भी आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि चावल के पानी में भी कार्बोहाइड्रेट होता है। और अगर आप बालों को स्ट्रेट बनाना चाहते हैं तो आप इसके साथ साथ मुल्तानी मिट्टी भी इस पैक में ऐड ज़रूर कीजिएगा। मेरे पास मुल्तानी मिट्टी नहीं था तो मैंने नहीं लिया है। यहाँ पे मैं ले, ले, ले रही हूँ हाफ चम्मच मलाई। दोस्तों, यहाँ पे मैंने मलाई इसलिए लिया है क्योंकि मलाई जो है ना, ये बालों को अंदर से नमी प्रदान करता है जिससे बाल रूखे नहीं होते। तो अब इस मिक्सचर को मैं ले रही हूँ एक कटोरी में और इसमें हमें और भी कुछ चीज़ें ऐड करनी है। तो अब देख सकते हो ये पेस्ट जो है ये कितना थिक बना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आ, मिल्क, रॉ मिल्क हम ऐड करेंगे, कच्चा दूध। अगर आप चाहो तो यहाँ पे दूध के जगह दही भी ले सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे दूध लिया है। यहाँ पे मिल्क इसलिए लिया है क्योंकि मिल्क की जो एंटीबैक्टीरियल गुण होता है ना, ये बालों को इन्फेक्शन से बचाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मिल्क लिया है। आप दही ज़रूर लीजिए क्योंकि अगर आप बालों को स्ट्रेट करना चाहते हैं तो दही बहुत अच्छा काम करेगा। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो से तीन चम्मच हनी। दोस्तों, शहद जो है ये हमारे बालों को नमी प्रदान करता है और ये एक अच्छा मॉइस्चराइज़र है, एक अच्छी मॉइस्चराइज़र का काम करता है और इसके साथ साथ ये बालों को एक अच्छा सा चमक देता है। अब हमें इन सबको अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद हम इसमें और एक चीज़ ऐड करने वाले हैं।
तो जब आप इसे अपने बालों में अप्लाई करें तो पहले अपने बालों को अच्छे से सुलझा ले कम की मदद से, जो मैंने सुलझा लिया है। अब इसको यूज़ करने से पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार से पाँच बूंद आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल में होता है मैग्नीशियम, जो बालों को जड़ से मजबूत बनाता है और बालों का गिरना बहुत मात्रा में ये कम कर देता है। बालों का झड़ने का जो समस्या है आपको, आप उससे निजात पा सकते हैं। और इसके साथ साथ इसमें होता है विटामिन ई, जो बालों की ग्रोथ को बढ़ा देता है। आपकी बाल जो है वो जल्दी जल्दी लंबे होने लगते हैं। तो हमारा पैक अभी रेडी है और इसे हम अप्लाई करेंगे अपने बालों पर। और एक बार मैं आपसे कह दूं, अगर आप अपने बालों को स्ट्रेट करना चाहते हैं तो इस पैक में आप मुल्तानी मिट्टी और दही ज़रूर ऐड कीजिएगा। आप देख सकते हो मेरा जो हेयर है वो पहले से ही बहुत स्ट्रेट है, तो मुझे ज़्यादा स्ट्रेट करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो दोस्तों, हम अपने बालों को कुछ हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और फिर इस पैक को अपने बालों में लगाएंगे। और दो मुँहे, अगर आपके बाल दो मुँहे हो चुके हैं तो दो मुँहे बाल को हम रिपेयर नहीं कर सकते, उसे आप आ, काट लीजिए, कट कर लीजिए। उसके बाद आप इस अपने बालों का केयर लीजिए, ऐसे एक पैक बनाइए और हफ्ते में एक बार या फिर महीने में दो से तीन बार कम से कम लगाइए। आप देखिए आपके बाल कभी भी दो मुँहे नहीं होंगे। दो मुँहे बाल होने के बहुत सारी वजह हैं, जैसे कि बालों का ज़्यादा रूखा सूखा हो जाना और बहुत ज़्यादा अब अगर आप हवा में रहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा आप सनलाइट में जाते हैं तो भी आपके बाल बहुत जल्दी दो मुँहे हो सकते हैं। और जब बाल दो मुँहे हो जाते हैं ना तो इतना पतला पतला बाल होता है और उसका ग्रोथ भी एकदम से कम हो जाता है, अच्छा भी नहीं लगता। दोस्तों, दो मुँहे बालों के लिए ये रेमेडी जो है बहुत अच्छा काम करता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और मैंने अपने बालों के लेंथ के अनुसार ही सब इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। और अगर आपका बाल लंबे हैं तो आप एक की जगह दो केले ले लीजिए, और अगर छोटा है तो हाफ केला लेंगे तो भी हो जाएगा। तो आपकी अब इस पैक को हम स्कैल्प में भी लगा लेंगे। दोस्तों, इस पैक को आप अपने स्कैल्प में भी अच्छे से लगाइए, क्योंकि अगर ये स्कैल्प में जाएगा तो बालों के झड़ने को ये रोक देगा और इसके साथ साथ बा, बालों को ये जड़ से मजबूत बनाएगा। और अगर आपको डैंड्रफ का प्रॉब्लम है या फिर फंगल इन्फेक्शन है तो इस उसे भी ये ठीक कर देगा। तो स्कैल्प में लगाना बहुत ज़रूरी है और मैंने अच्छे से लगा लिया है। अब मैं कवर कर लूँगी अपने बालों को एक पॉलीथिन से।
तो दोस्तों, अब इसे मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी 30 टू 45 मिनट्स के लिए और उसके बाद जब बाल धोएंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि अपने बालों को स्ट्रेट करने के लिए आपको क्या करना होगा। तो बालों को धोने के बाद बस एक तौले से आप अपने बालों को ऐसे मुड़ मुड़ कर ना बांधिएगा या फिर एकदम से रगड़ रगड़ कर ना धोएगा, बस ऐसे ही अपने बालों को आप तौले से इकट्ठा कर लीजिएगा। और उसके बाद जब आप पोंछिएगा तो आप देखिए आप उसे कैसे पोंछिएगा। एकदम से रगड़ रगड़ कर नहीं पोंछना है, वरना बालों का शेप जो है वो चेंज हो जाएगा और आपका बाल स्ट्रेट नहीं बनेगा। अब देखिए मैं अपने बालों को कैसे पोंछ रही हूँ, एकदम हल्के हाथ से। और उसके बाद ऐसे गीले बालों में ही आप अपने बालों को कंघी कर लीजिए और जो भी राइस फ्लोर आपके बालों में रह गया होगा वो इससे निकल आएगा। अगर आप मुल्तानी मिट्टी मिलाओगे ना तो ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा स्ट्रेट बनाने के लिए बालों को। तो मैंने अपने बालों को अच्छे से कंघी कर लिया है और अब देख सकते हो जो राइस फ्लोर थोड़ा सा निकला है और एक भी बाल नहीं निकला है। और बाल सूखने के बाद आप देख सकते हो मेरे बाल जो है वो कितने सिल्की, कितनी मुलायम लग रही है। और क्या बताऊं मैं आपको, मुझे कितनी खुशी हो रही है। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को एक लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मैं आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियोस लाती रहूँगी। और आज के लिए इतना ही, बाय। कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।